हेलो थ्री एन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। मुझे लगता है कि आप सभी लोग को पता ही है रीज़न जो मैंने लास्ट में आप लोग को बता दिया था। तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है हमारे वीडियोस में अब कुछ दिनों के लिए तो होगी ही, क्योंकि हाँ मेहमान आ रहे हैं, काफ़ी सारे लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, तो थोड़ा सा रुकना पड़ेगा, बिजी रहना पड़ेगा। But I try my best. और uh, क्योंकि माहौल नहीं है यार भाई, ना माहौल अच्छा है ना अच्छा लग रहा है। बट खैर छोड़ो, क्या कर सकते हैं। आ जाओ अपन लोग एपिसोड पे चलते हैं और तुम लोग का दिमाग क्यों ही ख़राब करें इस बात से, है ना। आओ माहौल बनाते हैं। तो जो पिछला एपिसोड था तो काफ़ी आइकॉनिक था। हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि क्वीन आई मीन एम्प्रेस अपने ड्रैगन पे बैठी हुई होती है और जोयान यहाँ खड़ा होकर भंड लोगों को देख रहा होता है। जोयान ये सोच रहा होता है कि ये चार चूतिए इस चूतिए से नहीं निपट पा रहे हैं। हालांकि जॉन को पता था ये लोग जानबूझ के ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये फाइट करना चाहते तो अब तक इसे चार बार मार चुके होते, लेकिन ये चकोतरे के टुकड़े नहीं मार रहे होते हैं। तभी जोयान तुरंत ही कहता है क्या मतलब कि nine eye of divine god, मैं इसे फेंक रहा हूँ। हालांकि जान ने ये कहा ही होता है कि तभी क्रेजी स्वॉर्डमैन कहता है रुक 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 रुक, मार रहा हूँ मार रहा हूँ। वो अपनी स्वॉर्ड से अटैक करता है। जूलिंग जुआन तुरंत ही अपनी डबल स्वॉर्ड लेकर कूद पड़ा होता है और जो शैडो गर्ल होती है वो अपनी वेपन लेकर वॉइड में गायब हो चुकी होती है। साथ ही जो nine tail of demon fox होती है वो अपनी चाम पावर का यूज़ करके इधर उधर विलुप्त हो रही होती है और जॉन पे लाइन मारते हुए कह रही होती है देखो वैसे तो हम इसे रोक लेंगे, लेकिन आर्मी बहुत बड़ी है और इनकी मॉडल पावर के पावर हाउस मतलब सप्लाई को तुम्हें रोकना होगा, तभी जाके कुछ काम बन पाएगा, ऐसे तो कुछ नहीं होगा। जो देख के जॉन कहता है ओह ऐसी बात है क्या, ठीक है इस जगह को ही काट देते हैं। जो देख कर वो कहती है हाँ हम में से किसी के पास ऐसी पावर नहीं है, चच्चा को बुलाओ, हो सकता है मदद कर दे। जो देख कर जॉन कहता है ओह चच्चा, मतलब वो मिस्टीरियस पर्सन जिसकी आवाज़ सुनाई दी थी। जिसके बाद ये बुलाती है और चच्चा आ भी जाता है, जिसने आर्मर आर्मर पहन रखा था, काफ़ी पावरफुल लग रहा था, लेकिन वो सीधा मना कर देता मैं कुछ नहीं करेगा इसमें। दूसरा हमने ये देखा था कि दाक्सो वर्ल्ड एम्प्रेस को मना रहा होता है कि देखो ऐसा है कि लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा है, दोनों लोग के लोग मारे जाएंगे तो मामला सुलटा लेते हैं, बेकार में काहे को लड़ना है। जो देख एम्प्रेस कहती है ओके ये ताइक्सो बीस्ट यहाँ छोड़ दो और तुम लोग जा सकते हो। जो देखकर ये बंदे तुरंत ही कहते हैं कि एम्प्रेस हद में रह के बात करो। जो देखकर एम्प्रेस तुरंत ही कहती है हद में ही हूँ इसीलिए बात कर रही हूँ, हद के बाहर होती तो मार चुकी होती। जिसके बाद वो ब्लेज आर्मी से कहती है पेल दो सबको। साथ ही हमने एपिसोड वहीं रोका था जहां चच्चा ने जुआन को मना किया था कि हम मदद ना कर रहे, तो आओ देखते हैं कि क्या चच्चा मदद करेंगे, क्योंकि चच्चा की मदद के बिना कुछ नहीं होगा। तो यह एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें ये चच्चा दिखाई जाते हैं जो कि काफी लंबे चौड़े होते हैं। शायद इनका लंबा कद जानबूझकर लंबा था, इनके ऊपर वो गाना फिट हो रहा है भाई, लंबा थरी मैडम लंबा, तेरी जान कसम तू लंबा। साथ ही इनके हाथ में एक मोटी सी चौड़ी सी कुदाल होती है जिसमें जंग लगी हुई होती है और इसमें आड़ी टेढ़ी लाइनें बनी हुई होती हैं जो साफ तौर पर दिखाई नहीं दे रही थी। साथ ही इस बंदे की बॉडी से जो औरत झलक रहा होता है वो काफी मिस्टीरियस लग रहा होता है और जब ये एक तरफ खड़ा हो जाता है तो इसकी बॉडी से कोई भी खतरनाक ऑरा रिलीज नहीं हो रहा था कि हाँ तुम्हारे दम घुटने लगे।
लेकिन उसकी बॉडी का ही जो प्रेशर था वो तुम्हारे होश हरे करने के लिए काफी था। और जो है यहाँ पे नॉर्मली बता सकता था कि ये बंदा बहुत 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 ज्यादा स्ट्रांग है। तभी वो बंदा तुरंत ही कहता है तो तुम बैटल एरिना को डिवाइड करना चाहते हो? और उस मुखौटे के नीचे इस बंदे की डीप वॉइस निकलती है जो सुनकर जॉन दंग रह गया होता है और तुरंत उसे हिलाता है, क्योंकि ताइक्सू वर्ल्ड के इन लोगों से अगर ताइक्सू बीस्ट का सपोर्ट छीन लिया जाए जो जीतने की पॉसिबिलिटी काफी हद तक बढ़ सकती है। आखिरकार जॉन को पता था कि ताइक्सू बीस्ट से ही इन्हें कंटिन्यू मॉर्टल पावर मिल रही है तो सीधा पावर सप्लाई ही काट देना सबसे अच्छा ऑप्शन था। तभी यह बंदा अपने हाथ को उठाता है और तीन बार अपने हाथ की जो कॉपर पिकैक्स होती है उस पर अटैक करता है और इसके बाद वो एक तरफ खड़ा हो जाता है। ऐसा लग रहा होता है जैसे आसपास की जगह कांपने लगती है और घूमने लगती है, लेकिन ये जगह बिल्कुल भी नहीं बदलती। जिसके बाद ये चच्चा फिर से बोलते हुए कहता है भाई तो हमको चूतिया बना रहे हो क्या? ये पहले से ही एक रिस्ट्रिक्टेड प्लेस है जिसे यहाँ पे ट्रांसफर किया गया है और ये पहले ही बहुत पावरफुल है, मेरे रिस्ट्रिक्टेड प्लेस से भी ज्यादा पावरफुल। मुझे लगता है कि तुम्हें इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। प्रेजेंट टाइम पे ये बैटल किसी ना किसी के कंट्रोल में है, वो जब चाहे इस प्लेस को बदल सकता है और जिस पर्सन ने भी ये प्लेस क्रिएट किया है वही अब इसे लॉन्च भी कर सकता है। जो देख कर जॉन तुरंत ही कहता है रिस्ट्रिक्टेड एरिया। जॉन ने इसके बारे में कभी भी नहीं सोचा था। हालांकि कुछ हद तक वो फॉर्मेशन और रिस्ट्रिक्शंस के बारे में जानता है, उसे पता है कि ये फॉर्मेशन जैसी होती है और कंप्लीट पावरफुल पावर हाउस पूरे वर्ल्ड में एक फ्री स्पेस क्रिएट कर सकता है और उस पर अपना एक नया वर्ल्ड बनाता है। और ये ये बंदा जो यान को बता रहा होता है। दूसरा यान चारों तरफ देखता है और उस टाइम पे इमॉर्टल पैलेस पे जो यान बड़े हॉल पर देख रहा होता है, जो हॉल नहीं बल्कि एक पूरा का पूरा आइलैंड लग रहा होता है, क्योंकि जॉन ने अभी तक इमॉर्टल पैलेस का एंडिंग पॉइंट नहीं देखा था। साथ ही दूर पैलेस को उभरा हुआ देखा जा सकता था, लेकिन वे रियल नहीं लग रहे होते। और इस पर्सन के अकॉर्डिंग अगर ये बात सही थी तो फिर ये निर्वाणा इमॉर्टल पैलेस को एम्प्रेस द्वारा यहाँ पे ट्रांसफर किया जाना चाहिए, यानी कि इस टाइम पे जोयान और सभी लोग एम्प्रेस के रिस्ट्रिक्टेड एरिया में हैं। तभी वो बंदा कहता है क्योंकि अब मेरे पास कुछ भी करने के लिए नहीं है तो मैं वापस जा रहा हूँ। और इतना कहकर वो nine eye of divine god में लौटने की तैयारी कर ही रहा होता है कि तभी जॉन कहता है एक मिनट रुके सीनियर, क्योंकि सीनियर बाहर आ ही चुके हैं, तो क्यों ना आप अपनी हड्डियों को थोड़ा सा रिलैक्स कर लें, आखिरकार ये आपके लिए एक अच्छा एक्सरसाइज होगा। चलिए इन्हें मारने के लिए मुक्के लात का उपयोग करते हैं। और ऐसे कहते जॉन स्माइल करके उनकी तरफ देखता है। हालांकि जॉन को इस बार फिर से एम्प्रेस की पावर का एक एहसास हुआ था, लेकिन वो अभी भी जानता था कि एम्प्रेस की सोल अब सोल क्लस्टर है, अब वो उतनी पावरफुल नहीं है जितनी वो थी। भले ही उसने खतरनाक पावर दिखाई हो, लेकिन ये पावर जल्दी ही खत्म भी हो जाएगी। और जॉन नहीं चाहता था कि एम्प्रेस इतनी जल्दी गायब हो। वो अभी भी एम्प्रेस की मदद करने का तरीका खोजना चाहता था, कम से कम उनका मन बदलने की और उसे वापस रेनकारनेट करने की। और अगर वो उसे रेनकारनेट नहीं करा सकता तो कम से कम रेनकारनेशन के लिए तो मोटिवेट कर ही सकता है कि जाके पुनर्जन्म ले ले यार और फिर मेरी बीवी बन के आ जा। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि एम्प्रेस को रेनकारनेशन में अब कोई इंटरेस्ट नहीं था। उसे लगता है कि एम्प्रेस उसे पसंद करती है, लेकिन बेशक अगर उसे इस तरह की चीजें पसंद हैं तो वह ऐसा करने का दिखावा कर सकता है कि यार मेरे लिए आ जाओ, शायद एम्प्रेस मान जाए। ये जो यान सोच रहा होता है, लेकिन जॉन को ये भी लग रहा होता है कि क्या एम्प्रेस सिर्फ दिखावा कर रही है। जॉन अभी भी अपने दिल को समझा रहा होता है। आखिरकार उनका एक दूसरे के साथ काफी क्लोज रिलेशन है, साथ ही वो दोनों एक दूसरे को गहराई से भी जानते हैं और अच्छे से समझते भी हैं, लेकिन फिर भी एम्प्रेस काफी ज्यादा मिस्टीरियस है। साथ ही प्रेजेंट टाइम की फाइट में अब जॉन को ऐसा भी लग रहा होता है कि एम्प्रेस ने अपनी पूरी पावर का यूज करना शुरू कर दिया है और ये अब उसकी आखिरी पावर है जो कि उसका लास्ट एंडिंग सॉन्ग या एंडिंग परफॉर्मेंस होगी। और ताइक्सू इस बैटल में ताइक्सू के साथ ही साथ एम्प्रेस का टाइम भी खत्म हो जाएगा। जॉन ये बात समझता था और एम्प्रेस की मदद के लिए वो पूरी पावर यूज करना चाहता था ताकि वो जुआन ट्रू रेलम की भी मदद कर सके, क्योंकि एम्प्रेस हो या फिर यो हाइनेस, ऐसा लगता है कि दोनों ही पावरफुल ओरिजिन जब उनकी पावर एक निश्चित पॉइंट तक पहुंच जाती है तो वो अपने लक को दुनिया से जोड़ देते हैं। लेकिन बेशक जोयान की मेमोरी में अभी भी डेमन गॉड भी थे जो एकदम पागल चूतिया भंड आदमी थे जिसे दुनिया से कोई मतलब नहीं, उनकी खुद की अलग दुनिया थी, इसलिए जोयान ने उन्हें एक्सेप्शन में रख दिया होता है। दूसरे जोयान की बात को सुनकर लंबा पर्सन अपना सेला तो कहता है, मुझे लोगों को मारना पसंद नहीं है। हालांकि उसे लोगों को मारना इसलिए पसंद नहीं क्योंकि एशियन टाइम पे उसने अनगिनत लोगों को मार दिया था, जिसके बाद बंदा साधु सन्यासी बन गया जो अब लोगों को नहीं मारता बल्कि मछली पालता है, पूजा पाठ करता है, भगवान का नाम लेता है। तभी nine eye of divine god भी गुस्से, nine eye of divine god के अंदर अबे nine tail of demon fox यहाँ पे इसकी तरफ देखते हुए कहती हो, उसने लगभग मुझे बचा ही लिया था, मैं भी इसे कंट्रोल नहीं कर सकती, चच्चा बहुत सख्त लौंडे हैं। और ऐसा कहते हुए अपने होंठ सिकोड़ लेती है और गुस्से में कहती है। दूसरा nine tail of demon fox की बात को सुनकर जुआन थोड़ा सा हैरान होता है क्योंकि ऐसा लग रहा होता है जैसे ये लोग पड़ोसी हों एक दूसरे के। जो सुनकर जुआन क्यूरियस होता है कि nine eye of divine god के अंदर का सीन कैसा होगा, एरिया कैसा होगा। तभी ये जो चच्चा होते हैं तुरंत ही कहते हैं तुम्हारी बॉडी के अंदर की जो किलिंग इंटेंट और है वो काफी स्ट्रांग है, मुझे उम्मीद है कि पूजा पाठ से तुम्हारा जो ये दिल है शांत हो जाएगा, क्या तुम इस बात को समझ रही हो? और चच्चा की जो आवाज होती है बहुत ज्यादा मीठी होती है, जैसे कि चच्चा डेमन फॉक्स के ऊपर लाइन मार रहे हो कि चलो क्या युद्ध युद्ध में फंसी पड़ी हो, आओ दूसरा युद्ध करते हैं। साथ ही nine tail of demon fox काफी ज्यादा गुस्से में होती है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो पाएंगे कि nine tail of demon fox की जो बॉडी होती है उसमें एक अट्रैक्टिव स्मेल होती है, गुलाबी साइन, पतली कमर, भरे हुए कूल्हे, ये कूल्हे क्या होता है भाई, डिग्गी, I I mean I mean backyard, और बेहद खूबसूरत टांगे। ओह, चच्चा को टांगों का बोझ उठाना है, चच्चा तो चालू निकला। दूसरी तरफ जब जोयान ये देखता है तो अपना सिर खुजलाने लगता है क्योंकि नाइन टेल डेमन फॉक्स की तरफ उसकी आंखें टिकी हुई होती है और पावरफुल डोमेन लेवल की स्पिरिचुअल पावर के बाद भी जोयान इसके अट्रैक्शन को देख सकता था। तभी कॉपरमैन तुरंत ही कहता है, तुम अपनी बॉडी की गंध को सुगंध कहती हो, दोस्तों जॉन इस टाइम पे इसकी बात को सुनकर काफी ज्यादा हैरान खुद को महसूस करता है। तभी nine tail of demon fox तुरंत ही गुस्से में अपने हाथों को कमर पर रखती है और अपनी उंगली से अपने कमर को हल्का सा दबाती है और अचानक ही उसकी फिगर और ज्यादा ब्यूटीफुल हो गई होती है। साथ ही उसके गुलाबी गाल गुस्से से भरे हुए होते हैं। साथ ही nine tail of demon fox तुरंत ही कहती है, खड़ूस खड़ूस आदमी हो तुम, क्या तुम जानते हो तुम खड़ूस हो? और इसमें कोई सरप्राइज की बात नहीं कि हजारों सालों से तुम अकेले हो, नल्ले ही मरोगे तुम। भाई nine tail of demon fox कह रही है ये, भरोसा ना हो तो मैं स्क्रीनशॉट चिपका दूंगा। साथ ही nine tail of demon fox ने जब गुस्से में यह कहा होता है तो लंबा चौड़ा चच्चा कुछ भी नहीं कहता, लेकिन अपना सिर उठाकर दूर की तरफ देखते हुए कहता है, मैं एक्शन ले सकता हूँ, लेकिन मैं केवल एक हजार लोगों को मारूंगा और दोबारा आसानी से एक्शन नहीं लूंगा, क्या तुम्हें मंजूर है? जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है, सीनियर आपकी पावर दो हजार लोगों को मारने के लिए काफी होनी चाहिए, है ना? और ऐसा कहते हुए जॉन रिस्पेक्टेडली उसे ग्रीट करता है, जो सुनकर वो बंदा तुरंत ही कहता है आठ सौ। जो सुनकर जियान हक्का बक्का रह गया होता है। जॉन सोच रहा होता है ये कीमत बढ़ाएगा, लेकिन ये तो कीमत घटा रहा होता है। साथ इतना कहने के बाद वो चच्चा जुआन से बात करना बंद कर देता है और सीधा ही जो यान ने भी इस चच्चा से बात करना बंद कर दिया होता है, क्योंकि जुआन को भी डर था कि अगर दोबारा बोलेगा तो ये एक हजार से पाँच सौ कर देगा, इसीलिए चच्चा जितने बंदों को भी मार सकेगा। ये पहले ही अच्छी बात है, कम से कम फाइट का कुछ प्रेशर तो कम होगा। तभी बिना किसी चेतावनी के एक धमाके के साथ एक पावरफुल एयर फ्लैक्चुएशन होता है जो जुआन और नाइन डेमन फॉक्स को कुछ कदम पीछे की तरफ धकेल देता है और जब वो करीब जाकर देखते हैं तो ये बंदा मेट्रोरॉइड की तरह आगे की तरफ बढ़ चुका होता है और क्रेजी स्वॉर्डमैन और बाकी लोगों की ओर भाग रहा होता है। साथ ही कई लोग एक ही टाइम पे पीछे की ओर चले गए होते हैं और जैसे ये सीन सामने आया होता है तो इस टाइम पे इलेवन नंबर का जो बंदा होता है उसे अभी तक ये एहसास नहीं हुआ था कि उसके ऊपर अटैक अचानक बंद क्यों हो गया और कोई उसके ऊपर अटैक क्यों नहीं कर रहा। लेकिन जब तक उसके कानों के पास एक भारी सीटी की आवाज नहीं सुनाई देती, जिसके बाद वो ऊपर की तरफ देखता है कहीं से एक कॉपर की फिगर उसके सामने दौड़ रही थी और उसकी बॉडी का जो वॉइड गॉड आर्मर होता है अचानक ही उसे कसकर जकड़ते हुए अपने डिफेंस को स्ट्रॉन्ग करने लगता है, जिसका मतलब था कि उसके सामने की जो फिगर है उसे पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करने की स्ट्रेंथ रखती है। और जब यह फिगर आई तो जो यान के white god, I mean white god नहीं बल्कि मार्शल गॉड विंग्स की तरह चमक बिखेर रही होती है और एकदम फुल स्पीड के साथ इलेवेंथ नंबर के बंदे के सामने होती है और तुरंत ही कहती है, अब तुम हिल नहीं सकते। जैसे ही आर्मर के अंदर से उसकी आवाज आती है जो इलेवन नंबर के समझ के परे लग रही होती है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि जैसे वो इलेवेंथ नंबर के बंदे को ऑर्डर दे रहा हो कि जहां खड़े हो वहीं खड़े रहो। दूसरी तरफ इस आर्मर के अंदर उसकी आंखें तेजी से सिकुड़ी हुई होती है क्योंकि वो वास्तव में हिल नहीं पा रहा था। ऐसा लग रहा था उसकी बॉडी जैसे किसी जगह पर जम गई हो और उसने कितनी भी कोशिश क्यों ना की हो फिर भी वो बिल्कुल भी नहीं हिल पाया। यहाँ तक कि उसका वॉइड गॉड आर्मर भी उसे कोई रिप्लाई नहीं दे रहा होता, उसके पीछे के विंग्स भी हिलने में कैपेबल नहीं होते। तभी एक टाइम के बाद ये जो कॉपर फिगर उसके सामने, मतलब चच्चा उसके सामने जो आए थे, वो धीरे से अपने हथेली को उठाते और एक तेज आवाज के साथ इलेवेंथ नंबर के ऊपर चुटकी लेते हैं और उनकी बड़े से हाथ के सामने इलेवेंथ नंबर के बंदे का जो सिर होता है वो चींटी के अंडे जैसा होता है जो हाथी के पैर के नीचे आ गया हो। जिसके बाद एक की का की आवाज सुनाई देती, लेकिन इस समय इस समय इलेवेंथ नंबर का जो बंदा होता है उसका वॉइड गॉड आर्मर अचानक ही गोल्डन लाइट से ग्लो होने लगता है और सारी मॉर्टल पावर एक धमाके के साथ बाहर आती है और आर्मर फट गया होता है। और ये बंदा उस चच्चा के हाथों से फ्री हो गया होता है। साथ ही इलेवेंथ नंबर के बंदे की छाती पे लगा हुआ एक रेड क्रिस्टल अचानक ही धुंधला हो गया होता है और ये बात तो साबित कर दी थी कि उसने अभी अभी अपनी सारी इमोर्टल पावर को खत्म कर दिया था। साथ ही यहाँ पे व्हाइट गॉड आर्मर का खोपड़ा भी गायब हो चुका होता है और इलेवेंथ नंबर का जो सिर होता है वो खून से लथपथ होता है और उसकी शकल को पहचाना नहीं जा सकता था। हालांकि वो इस समय अपने सुंदर चेहरे की सुंदर चेहरे की परवाह नहीं कर सकता था, यहाँ केवल उसे जिंदा रहने के बारे में सोचना था। जैसे ही उसे आजादी मिली होती वो पंखे फड़फड़ाकर पीछे की तरफ भागने लगता है, लेकिन तभी एक आवाज आती है, वापस आओ। और इससे पहले कि वो सौ फीट दूर की तरफ जाता कि उसे इस बंदे की आवाज सुनाई देती है और जैसे ही ये आवाज आती है तो नंबर इलेवन जो बच गया होता है अचानक ही उसके बॉडी के विंग्स अपना कंट्रोल खो देते हैं और उसकी फिगर फिर से वापस पीछे की तरफ जाने लगती है। इस टाइम पे वो फिर से अपनी प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन में आ चुका होता है। उसका सिर के नीचे का आप एरिया देख सकते थे, उसकी आंखों में डर होती है, बॉडी में बेचैनी होती है। वो यहाँ से भागना चाहता था। वो चिल्लाते हुए कहता है, number one leader, number one मुझे बचाओ। ये इलेवेंथ नंबर का बंदा पागलों की तरह चिल्ला रहा होता है, लेकिन उसकी आवाज अभी फैली नहीं थी कि अचानक ही कॉपरमैन का पिकैक्स उसकी खोपड़ी के अंदर चला जाता है और उसकी बॉडी फट जाती है। साथ ही ऐसा लग रहा था कि व्हाइट गॉड आर्मर भी उसके कॉपर पिकैक्स के सामने सेफ नहीं है, यानी कंफर्म तौर पर कहें तो अब नंबर इलेवन का डिफेंस ब्रेक हो चुका होता है, इमॉर्टल पावर खत्म हो चुकी होती है जिसे तुरंत भरा नहीं जा सकता था और इमॉर्टल पावर के बिना इसका डिफेंस भी वीक हो गया था, इसलिए उसके पास अब इस अटैक का सामना करने की पावर नहीं थी और इलेवेंथ नंबर का बंदा इस स्ट्राइक से मार दिया जाता है। उसके मांस के परखच्चे उड़ चुके होते हैं जो चारों तरफ बिखर चुके होते हैं। हालांकि इस बंदे की जो बॉडी के चीथड़े उड़े थे वो देखते ही देखते एक साथ वापस से जुड़ने लगते हैं और ये एक डेड फिगर में कन्वर्ट हो जाते हैं। जाहिर तौर पर मारा जाना अभी भी इसका अंत नहीं था। मरने के बाद अभी भी इसके बॉडी और इसका यूज सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए करना होगा, लेकिन ये बात तो साफ है कि उसके पास अब लड़ने की स्ट्रेंथ नहीं थी, लेकिन उसकी प्रेजेंस भी काफी चौंकाने वाली थी। आखिरकार वो इलेवेंथ नंबर का बंदा है जो ताइक्सू वर्ल्ड के अंदर कम से कम कुछ प्रेजेंस तो रखता ही होगा और उसे पावरफुल ओरिजिन्स में एक माना जा सकता है। साथ ही इन ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों के लिए नंबर इलेवन को मरते हुए देखना इनके लिए इतना बड़ा दुख था कि इनको हार्ट अटैक आ चुका होता है। इस समय जो यान ने अपने दिमाग में nine eye of divine god में सीख फिगर को देखा हुआ होता है और इसके बाद इसके नाम को याद करता है कि यह है कौन, चच्चा का नाम क्या है। और अचानक ही जोयान के दिमाग में इसका नाम आता है यमराज। हाँ भाई, इसका नाम है डेथ गॉड, तो यमराज ही हुआ ना, चच्चा यमराज चच्चा है ये। तभी nine tail of demon fox तुरंत कहती क्या तुम उसे क्या आप उसे जानते हैं? और अचानक ही वो जोयान की तरफ देखती जो अभी ये नाम बड़बड़ा रहा था। तभी जान से हिलाते हुए कहता है, मैं केवल सीनियर का नाम जानता हूँ, मैं इसके अलावा इनके बारे में कुछ भी नहीं जानता कि इनकी पावर क्या है। वैसे चच्चा यमराज की पावर है कितनी? जो देखकर नाइन टेल डेमन फॉक्स भी अपनी छाती चौड़ी करते हुए कहती है, मुझे भी नहीं पता। तभी जान कहता है, क्या सीनियर आपको नहीं पता? आप लोग तो एक ही साथ रहते हैं, गपशप भी नहीं होती क्या? जॉन काफी क्यूरियस होकर पूछ रहा होता है। जो सुनकर nine tail of demon fox अचानक ही जॉन को अजीब नजरों से देखती है और भौहें उठाते हुए गुस्से से कहती है, लिटिल ब्रदर बकवास बंद करो। हालांकि मैं थोड़ा बहुत लड़, लड़ाई झगड़ा करती हूँ, लेकिन मेरी भी अपनी रिस्ट्रिक्शंस हैं, मैं, मैं, मैं ये सब उल्टे सीधे काम नहीं करती। उसके साथ रहने वाले लोग वही गरीब लोग हैं जिन्हें आपने भेजा है। जो सुनकर जॉन कंफ्यूज हो जाता है कि मैंने किसे भेजा है यार। ध्यान से सोचने के बाद जॉन को याद आता है कि नाइन आई और डिवाइन गॉड में उसने केवल एक ही चीज भेजी थी, वो थी डेथ सोल, सोल बॉडीज यार। जिसके बाद जॉन तुरंत ही याद करता है इनका नाम, यम हो तुम, डेथ गॉड। जॉन तुरंत ही कहता है ओह चचा यमराज, जैसा नाम वैसे काम। हालांकि मुझे इनके बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन सच में यह काफी ज्यादा मिस्टीरियस है, मैं तो कंफ्यूज हो गया। वो तुरंत ही कहता है क्या वास्तव में डेथ गॉड ही सीनियर का नाम है? हालांकि जॉन यहाँ पे बातचीत कर रहा होता है, नंबर इलेवन का निपटारा हो चुका होता है, इसीलिए अब घटनास्थल पर जाने की जरूरत नहीं होती। जो देखकर नाइन टेल डेमन फॉक्स तुरंत ही कहती नहीं, आप उसकी रियल आइडेंटिटी कैसे जान सकते हैं? अगर नॉर्मली कहा जाए तो ये आइडेंटिटी तो वो है जो वो बाकी के लोगों को दिखाता है। ये काफी मिस्टीरियस आइडेंटिटी होनी चाहिए जो मैं आपको बता रही हूँ। उसका नाम है जीबू और डेथ गॉड उसका ग्रेट वर्ल्ड में नाम था या उसकी आइडेंटिटी जिससे लोग उसे पहचानते थे। साथ ही डेमोन, डेमन फॉक्स जोआन की तरफ देखती है और जोआन काफी क्यूरियस है, ये सब कुछ सुन रहा होता है। जोआन तुरंत ही कहता है डेथ गॉड, ऐसा लगता है कि ये लाइफ और डेथ से रिलेटेड है, क्योंकि nine tail of demon fox द्वारा कहा गया ये बंदा, उसके नाम का यही असली मतलब है। तभी नाइन टेल डेमन फॉक्स तुरंत ही कहती है बिल्कुल, इविल सोल्स को मारने के लिए यही जिम्मेदार है। जो सुनकर जोआन से हिलाता है और कहता है मारे पल्ले ना पड़ा, मतलब कैसे इविल सोल? जो देखकर डेमन फॉक्स अपनी खोपड़ी में हाथ मारते हुए कहता है कुछ समझ ना आता तुझे, चल मैं समझाती है, रुक। उसके द्वारा मारे गए लोग, उन्हें मरा हुआ कहा जाएगा, लेकिन ये मरे हुए लोग एक डिसाइडेड टाइम के अंदर ही पूरी तरीके से नहीं मरेंगे, बल्कि इसके द्वारा कंट्रोल किए जाएंगे। दोस्त अब जब ये nine tail of demon fox Juan को बता रही होती, जुआन की नजर उसकी बड़ी बड़ी मिल्क फैक्ट्रीज की तरफ चली जाती है, जो देखकर जुआन के लिए फोकस करना मुश्किल हो रहा होता है और जुआन तुरंत ही घूमकर नाइन टेल डेमन फॉक्स की तरफ अपनी पीठ कर लेता है और एकदम हैरान हो गया होता है। जुआन कहता है इसका कारोबार तो काफी बड़ा है। तभी पीछे से आवाज आती, क्या आप जानते हैं किसी खूबसूरत लड़की से बात करते हुए उसकी तरफ ना देखना, यह उसकी डिसरिस्पेक्ट होती है। और इतना कहने के बाद नाइन टेल डेमन फॉक्स घूमते हुए जुआन के बिल्कुल क्लोज आते हुए जो यान के सामने आ गई होती है। साथ ही इसी टाइम पे अचानक ही एक क्रूएल और स्ट्रॉन्ग किलिंग इंटेंट और चारों तरफ फैलने लगता है। हालांकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग था और इसे आसानी से महसूस किया जा सकता था। दूसरी तरफ ये ऑरा जैसे ही nine tail of demon fox को फील होता है, बेचारी तुरंत ही बत्ती गुल करके जुआन से दूर की तरफ भाग जाती है। हालांकि सौर्य ने जो यान को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाया था और ये बात तो कंफर्म थी कि ये nine tail of demon fox की तरफ ही आ रहा था, लेकिन इससे जो है यान चौंक जाता है कि ये ऐसा कौन पैदा हो गया जो nine tail of demon fox की तरफ अटैक कर रहा है। सब कोई तो इसकी एक किसके बस में है। तभी जुआन मुड़कर पीछे की तरफ देखता है कि और आ कहाँ से रहा है। दोस्तों nine tail of demon fox भी तुरंत ही जुआन की नजरों को फॉलो करती है और देखती है तो उसकी आंखें एक ठंडी आंखों से टकराती है और वो तुरंत ही कहती है अरे बाप रे, ये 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 लड़की कितनी नाराज है, मैंने तो तुम्हें अभी किस भी नहीं किया और वो वास्तव में इतनी ज्यादा जेलस हो गई है, कौन है ये?
क्या चक्कर चल रहा है? और ऐसा कहते हुए nine tail of demon fox attractively Jian की तरफ देखकर स्माइल करती है, लेकिन बेचारी हंस नहीं रही थी, बल्कि ये मजबूरी की हंसी थी, क्योंकि उसे पता था कि वो जियान के क्लोज नहीं जा सकती, क्योंकि ये तो पहली बार चेतावनी थी, दूसरी बार हो सकता है उसकी लंका लगा दी जाए। दूसरी तरफ जब जोयान ये सुनता है तो उससे ना हंसा जा रहा होता है और ना रोया जा रहा होता है। जोयान को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि यह एम्प्रेस ऐसा कुछ करेगी। एम्प्रेस ने तो जोयान के एम्प्रेस ने जोयान की नाजायज प्रॉपर्टी पर जायज रजिस्ट्री करा रखी थी कि सिर्फ मैं ही यहाँ जा सकती हूँ और कोई नहीं जा सकती। कोई भी गई इस प्रॉपर्टी के पास मैं उसे कहीं जाने लायक ही नहीं छोड़ूंगी। साथ ही सीन ने जोयान को तुरंत ही महसूस कराया था कि अब वो बातचीत कंटिन्यू नहीं रख सकता, क्योंकि अगर वो यहाँ पे ध्यान नहीं देगा तो बैटल एरिना की सिचुएशन बदल जाएगी। आखिरकार अभी भी कोई ये नहीं बता सकता था कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा। दूसरा एम्प्रेस की जो ब्लेज आर्मी होती है उसकी क्वांटिटी बड़ी होती है और बढ़ती जा रही होती है, और ये तो नॉन कमिटेड है थॉट होता है कि हंटिंग गॉड पैलेस की क्वांटिटी भी काफी ज्यादा होती है, और जूची पहले से ही इसका एहसास कर चुका होता है और खुशी से झूम रहा होता है कि उसने जो डिसीजन लिया वो एकदम सही था, और वो अभी भी अपने निर्णय पर कायम है, जिससे अनुमान लगाया जा सकता है कि हंटिंग गॉड पैलेस के पास ताइक्सू से निपटने का भी एक मौका होगा। साथ ही निर्वाणा मॉडल पैलेस द्वारा बुलाई गई धधकती हुई आर्मी एम्प्रेस की सबसे स्ट्रॉन्ग पावर होने की अफवाह थी, जिसे जुआनटियान ट्रू रियलम में कोई भी नहीं जीत पाया था। न केवल जूची इसके बारे में सोच रहा था बल्कि खोए हुए मिथ भी थे। उसे हमेशा यही लगता था कि ये आर्मी केवल मिथ में होनी चाहिए, ये सिर्फ एम्परर के लिए, एम्प्रेस के लिए बनाए गए झूठ हैं। बट आज उसने अपनी आंखों से जब देखा होता है ब्लेज आर्मी को और उनके वॉरियर्स को और उनके धधकते हुए औरे को, इस बंदे की सुलग रही होती हैं आंखें। हालांकि जूची तो हैरान होता ही है, ताइक्सू वर्ल्ड के बंदे और ज्यादा हैरान होते हैं, क्योंकि जॉन ट्रू रियलम में आने के बाद उन्होंने बहुत सारे एफर्ट किए थे। वे जॉन ट्रू रियलम के सभी खतरनाक पावर हाउसेस के बारे में जानते थे। साथ ही उन्हें खबर से पता चला था कि एम्प्रेस की डेथ बहुत टाइम पहले ही हो चुकी थी, इसीलिए उन्होंने एम्प्रेस के बारे में ज्यादा डिटेल विटेल खंगाली नहीं थी, ना ही इस पर ज्यादा ध्यान दिया था, क्योंकि जो मर चुका उसके बारे में पता क्या पूछना। लेकिन एम्प्रेस का अचानक से जिंदा हो जाना उनके लिए आउट ऑफ सिलेबस था। आखिरकार इस पर्सन को इनफाइनाइट टाइम के लिए डेथ होना चाहिए था, लेकिन ये अब अचानक से अपेयर हो गई थी, जो कि ताइक्सू के लिए बड़ा सा बैरियर था। और इस समय सबसे अंत में ताइक्सू बीस्ट के पीठ पे कई फिगर खड़ी होती हैं और लीडर के हाथ में जो दो नंबर लिखा हुआ होता है वो इलेवेंथ नंबर के बॉडी की डेथ को देख रहा होता है। हालांकि उसने नंबर वन को बुलाया था, लेकिन ऐसा लगता है कि नंबर वन ने उसकी तरफ देखा भी नहीं। साथ ही ऐसा लगता है कि नंबर वन अभी तक अपेयर ही नहीं हुआ था, केवल नंबर टू ही इस ग्रुप को लीड कर रहा था और नंबर इलेवन की डेथ उसे भी परेशान कर रही थी। आखिरकार उसने एक जर्नल भी खो दिया था, लेकिन ये तो लकी था कि उसकी डेथ के बाद व्हाइट गॉड आर्मर को वापस ले लिया गया था। इसीलिए नंबर इलेवन के मारे जाने के बाद जब जॉन ने उसके व्हाइट गॉड आर्मर को चारों तरफ देखा होता तो जॉन को वो नहीं मिला होता। जॉन तुरंत कहता मैंने सोचा था साला मुझसे स्ट्रॉन्ग व्हाइट आर्मर मुझे मिल जाएगा, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि ताइक्सू वर्ल्ड इतना ज्यादा अलर्ट होगा। कोई बात नहीं, मुझे आर्मर तो चाहिए, ये नहीं तो कोई और सही, मार के तो लूंगा, लेकिन मैं लेके रहूंगा। साथ ही ताइक्सू वर्ल्ड के बाकी के लोगों के मरने के बाद भी सेम ही चीज हो रही थी कि वो मर रहे थे और उनके व्हाइट गॉड आर्मर गायब हो रहे थे। जाहिर तौर पर ताइक्सू वर्ल्ड के लोग इन्हें वापस ले रहे थे और इन्हें लेने के लिए वो कोई ना कोई तरीका तो इस्तेमाल कर ही रहे थे, जिससे पता चलता है कि ताइक्सू वर्ल्ड के लोग इस व्हाइट गॉड आर्मर को कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं। और ठीक इसी वजह से जोयान ने पहले ताइक्सू को जो मारा था, भले ही वे जानते हैं कि ताइक्सू वर्ल्ड के लोग मारे जा चुके हैं, फिर भी ये आ रहे थे क्योंकि इन्हें व्हाइट गॉड आर्मर चाहिए थे, ना कि वे अपने साथियों का बदला लेने आ रहे थे। भले ही ये एकजुट हो, लेकिन इनका मोटिव केवल एक ही है, व्हाइट गॉड आर्मर को अपने पास रखना। हालांकि नंबर इलेवन की डेथ के बाद उसी टाइम पे चौक और फ्लोर पर एक और फिगर उड़ती है और उसकी बाएं पे नंबर इलेवन था, क्योंकि ये व्हाइट गॉड आर्मर तुरंत ही नए पर्सन को इनहेरिटेंस में दे दिया गया था, क्योंकि जब तक व्हाइट गॉड आर्मर उनके पास है ये पोजीशन खाली नहीं होगी। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है मुझे डर है कि इस तरीके से लड़ने में बहुत टाइम खर्च होगा, हमें इस गंदगी को खत्म करने के लिए रिसोर्सेज को बर्बाद करने से बचना चाहिए। नंबर टू ने भी यहाँ पे ताइक्सू वर्ल्ड के बंदे से कहा होता है जो कुछ भी मैटर है इन्हें जल्द से जल्द खत्म करो, हम ज्यादा रिसोर्सेज बर्बाद नहीं कर सकते। तभी एक बंदा तुरंत ही कहता है ये फाइट तो होनी है, क्योंकि एम्प्रेस की डेथ नहीं हुई और जब तक वो जिंदा है जॉन टियान ट्रूरेलम के पावरफुल लोग उसे सपोर्ट करेंगे। हालांकि ऐसा लगता है कि जॉन टियान ट्रूरेलम के 50% से ज्यादा पावरफुल इमॉर्टल लेवल के वॉरियर्स यहाँ पर आ चुके हैं, इसीलिए जब तक ये लोग मरते हैं इनके बाद भारी मात्रा में जो रिसोर्सेज होंगे वो वहां पर छूट जाएंगे। नंबर वन के बाद नंबर थ्री ने ऐसा कहा होता है और इसके चेहरे पर भी आर्मर नहीं होता और चेहरे की ब्यूटी काफी शानदार होती है, इसके बाल भी गोल्डन होते हैं और आंखें भी गोल्डन। तभी वो बंदा कहता है इनमें से कितने मॉर्टल द्वारा कोई को पीछे छोड़ा जाएगा, आखिरकार इन्हें मारने के लिए जो खर्च करना पड़ेगा हमें रिसोर्सेज, उसकी भरपाई हम बिल्कुल भी इन्हें मारकर नहीं कर सकते, ना ही हम फाइट के लिए फाइट को सपोर्ट करते हैं। अधिक से अधिक केवल हमारा ही नुकसान होगा और हम नुकसान को कम कर सकते हैं। जो देखकर नंबर तीन जो लड़की होती है वो तुरंत ही कहती कोई बात नहीं, आखिरकार फाइट में अगर कुछ नुकसान होता भी है तो हम इससे भरपाई कर लेंगे उनकी कोई और और को और रिसोर्सेज को कलेक्ट करके, जिससे हमारा नुकसान कुछ कम होगा। साथ ही इस लड़की की आवाज काफी कोल्ड लग रही होती है। यहाँ पे नंबर टू की भी भौहें सिकुड़ी रही होती है। हालांकि वो साफ तौर पर फाइट नहीं चाहता था, उसकी नजर जॉन टियान ट्रूरेलम में किसी को भी मारना रिसोर्सेज की बर्बादी लग रही थी। नंबर टू तुरंत ही कहता है क्योंकि फाइट अब क्लोज आ रही है, इस मामले को जितना जल्दी हो सके सुलझाएं, कम से कम नुकसान के साथ इस युद्ध को समाप्त करें। नंबर टू ने अपने हाथ पीठ पीछे रखे हुए होते हैं और काफी थॉटफुल तरीके से यहाँ आसपास देख रहा होता है, जैसे कि वो कुछ सोच रहा हो। साथ ही वो ये भी सोच रहा होता है कि आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाएगा। तभी वो बंदा तुरंत ही कहता है आप लोग सीधे ही ताइक्सू गॉड बीस्ट के डिस्ट्रक्शन बीम का उपयोग कर सकते हैं, मुझे लगता है पचास डिस्ट्रक्शन रेज उन सभी को खत्म करने के लिए पर्याप्त होंगी। हालांकि इसकी खपत बड़ी होगी, लेकिन प्रेजेंट टाइम पे यही सबसे ज्यादा इजी तरीका है और सबसे खतरनाक तरीका। साथ ही नंबर थ्री ने इन्हें सजेस्ट दिया, सजेशन दिया होता है, ऐसा लग रहा होता है कि प्रेजेंट टाइम में कोई भी ऐसा सजेशन नहीं था जो कम टाइम पे कम नुकसान के साथ फाइट को सॉल्व कर सके। तभी नंबर टू तुरंत ही कहते हैं ये सिर्फ कुछ मैल हैं, फिफ्टी ताइक्सू बीस्ट की लेजर डिस्ट्रक्शन बीम, क्या हमें वास्तव में इतना पैसा उनके ऊपर खर्च करने की जरूरत है? मुझे नहीं लगता कि इसकी जरूरत है। नंबर टू सीरियल आकर नंबर थ्री के सजेशन पर हिला दे, अब, रिजेक्ट कर देता है उसका सजेशन, ना करते हुए अपना से हिला देता है मतलब। तभी उनकी नज़र दूर पर एम्प्रेस की तरफ जाती है। वो तुरंत ही कहते हैं, इन सभी लोगों को एम्प्रेस ने बुलाया है और सभी उसी के ऑर्डर्स को फॉलो करते हैं, तो शायद हमें पहले चोर को पकड़ने के बारे में सोचना चाहिए। अगर हम उसे मार देते हैं तो इस आर्मी का मोरल भी जरूरी ब्रेक हो जाएगा और तब ये बिना किसी अटैक के हार जाएंगे। जब नंबर दो और नंबर तीन बात कर रहे होते तो दूसरी तरफ व्हाइट गॉड आर्मर जिस पर नंबर फोर लिखा हुआ होता है, दूर से एम्प्रेस की तरफ ही देख रहा होता है। ये छोटा गोरा सा लौंडा जिसके चेहरे पर बाल होते हैं, साथ ही इसकी प्रेजेंस और लुक काफी दबंग लग रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है, बिल्कुल सही कहा आपने, पहले हमें चोर को ही पकड़ना चाहिए, ये एकदम सही डायरेक्शन है। जो देखकर नंबर तो तुरंत ही कहता है, क्योंकि आपको ये सजेशन पसंद आया, ऐसा लगता है कि आप एक्शन लेने के लिए तैयार हैं, तो फिर आप ही जाइए। दूसरा नंबर चार तो एक्शन लेने के लिए तैयार होता है, पता नहीं कौन सा एक्शन ये सोच रहा था अपने दिल में, पर तैयार था लेने के लिए, देखे ना आ जाए बस। हालांकि वो आगे बढ़ने ही वाला होता है कि तभी नंबर टू तुरंत ही कहता है, ओए एक्शन लेने से पहले क्या कभी तुमने एम्प्रेस की पावर के बारे में समझा है? दूसरा नंबर चार को देखकर जो आगे बढ़ने के लिए तैयार था वो तुरंत ही उसे रोक देता है कि भाई मरने के लिए मत जा। दोस्तों ये सुनकर नंबर चार भी हैरान रह जाता है, क्योंकि उसका तो जिक्र ही नहीं। ताइक्सू में बहुत कम लोग थे जो एम्प्रेस के बारे में जानते थे, क्योंकि ये पहली बार था जब उन्होंने एम्प्रेस को अपनी आंखों के सामने देखा था। उन सभी को तो यही लगता था एम्प्रेस की तो बत्ती गुल हो चुकी है, तो एम्प्रेस को समझकर टाइम वेस्ट क्यों करना। तभी नंबर टू तुरंत ही कहता है, ये रूमर है कि एम्प्रेस ने गॉड इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू कर दिया था, क्या आपको लगता है कि आप अपनी पावर के साथ उससे लड़ सकते हैं? नंबर टू ने जब ये कहा तो नंबर फोर सुनकर तुरंत ही कहता क्या कहा, गॉड इमॉर्टल लेवल? अब उसकी बोलती में ये आवाज़ नहीं निकल रही होती कि चलो पहले चोर को पकड़ते हैं, यानी कि एम्प्रेस के ऊपर अटैक करते हैं। हालांकि नंबर टू के कहने के बाद नंबर थ्री का भी चेहरा हैरान लग रहा था और उसकी आंखें काफी थॉटफुल तरीके से एम्प्रेस को देख रही होती है, जो ड्रैगन थ्रोन पर आसानी से बैठी हुई होती है। साथ ही एम्प्रेस का चेहरा एकदम रिच लग्जीरियस लग रहा होता है, लेकिन नंबर थ्री को ऐसा लग रहा होता है जैसे एम्प्रेस दिखावा कर रही है। तभी वो बंदा तुरंत ही कहता है, हमने और हमारे ताइक्सू वर्ल्ड ने जांच की है और ये वास्तव में साबित हुआ है कि एम्प्रेस की डेथ बहुत टाइम पहले ही हो चुकी है, और अगर ये वास्तव में एक इमॉर्टल गॉड है तो वो हमें रिसोर्सेस लूटने और एक्शन लेने की इजाजत क्यों देगी। हालांकि इसके बाद ये थोड़ा सा गलत लगता है, लेकिन अगर ध्यान से सोचते हैं तो इसका कोई सेंस नहीं बनता। हालांकि नंबर तीन एक लड़की थी, उसकी आंखें चमक रही होती हैं और वे स्पष्ट तौर पर काफी थॉटफुल थी, क्योंकि लड़कियां काफी सोच समझ के ही काम करती हैं। फिर भी हालांकि इनके डिसीजन चूतियापा वाले ही होते हैं दिमाग की कमी के कारण, बट ये नाटक तो करती है ना कि हम सोच रहे हैं। जैसे ही बयान इनके सामने आते हैं, नंबर दो और नंबर चार दोनों ही एक दूसरे को देखते हैं, क्योंकि उन्हें भी ये चीजें समझ में आने लगी थी। वो तुरंत ही कहते, तुम्हारा मतलब है कि क्या वो सिर्फ अभी दिखावा कर रही है या फिर ऐसा है कि वो वास्तव में मर गई है और अब केवल सोल क्लस्टर है। नंबर टू ने जैसे ये कहा होता है, नंबर थ्री से हिलाती है और एम्प्रेस की तरफ देखना कंटिन्यू रखती है और इसके बाद वो सीरियस होकर कहती है कि एक लड़की एक लड़की के बारे में अच्छे से समझ सकती है और इसकी सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि वो नाटक कर रही है। अगर वो वास्तव में मॉर्टल गॉड है तो हमसे निपटने के लिए ऐसी परेशानी में जाने की कोई जरूरत नहीं, वो वास्तव में हमारे पास आकर हमें आसानी से मार सकती है और उसके लिए ये सब करना कठिन नहीं है। लेकिन उसने अभी तक एक्शन नहीं लिया इसीलिए वो अभी भी इंतजार कर रही है। मुझे लगता है एम्प्रेस एक्शन लेने की स्ट्रेटजी नहीं बना रही। वो अब उतनी पावरफुल एम्प्रेस नहीं रही जिसके बारे में र्यूमर्स हमने सुने थे। ये केवल दिखावा होना चाहिए। जब नंबर थ्री पूरी तरीके से यह सब बता रहा होता है तो नंबर टू और नंबर फोर भी अपना से लाते हैं। साथ ही नंबर टू तुरंत ही कहता है वास्तव में नंबर थ्री ने जो कहा वो सही लगता है, और अगर एम्प्रेस उतनी पावरफुल नहीं है तो फिर उसे आसानी से दबाया जा सकता है। दबा के देखा। जिसके बाद नंबर टू तुरंत ही कहता है तो ठीक है, आप दोनों में से इस चीज को कौन आजमाना चाहेगा, क्योंकि आपने कहा कि ये सच है, तो क्या आप इसे जाकर आजमाना चाहेंगी? और इतना कहते हुए वो दोनों लोगों की तरफ देखने लगता है। साथ यहाँ पे जितने भी लोग थे सभी लोग एक दूसरे को देख रहे होते हैं, क्योंकि सभी लोग काफी स्ट्रांग लोग थे। सभी ने व्हाइट गॉड आर्मर पहन रखा होता है और यहाँ के यही लोग केवल एम्प्रेस की पावर को टेस्ट करने के लिए क्वालिफाई थे। तभी नंबर टू तुरंत ही कहता है हालांकि अगर ये रिजल्ट सच है जैसा कि नंबर थ्री ने कहा तो ये युद्ध को जीतने का सबसे आसान तरीका होगा। हालांकि एम्प्रेस अभी भी सुपर स्ट्रॉन्ग पर्सन है जो र्यूमर्स के according emperor god emperor level पर है, गॉड इमॉर्टल लेवल पर है। और अगर ये बात गलत है कि एम्प्रेस अभी भी अगर उतनी ही पावर हुई, पावरफुल हुई, तो उस बंदे की सीधी जान जाएगी। जोखिम ज्यादा है लेकिन जीतने का तरीका भी सबसे आसान। इस टाइम पे नंबर फोर जो उस टाइम पे आगे बढ़ने के लिए क्यूरियस था, इस टाइम पे चुप रहने का ऑप्शन चूज करता है। आखिरकार गॉड इमॉर्टल लेवल ये बड़ी चौंकाने के लिए काफी था और किसी भी ने, किसी ने भी नंबर टू का आंसर नहीं दिया होता, ना ही किसी ने आगे बढ़कर एम्प्रेस के साथ फाइट में उसकी पावर को टेस्ट करने की कोशिश की होती। तभी नंबर टू तुरंत ही कहता है ऐसा लगता है कि कोई भी तरीका कोई भी इसके लिए रेडी नहीं है, क्योंकि ये तरीका काम नहीं करता, ये किसी और तरीके के बारे में सोचते हैं। और नंबर टू किसी को मजबूर नहीं करता, क्योंकि इस बैटल का जो नतीजा है चाहे कुछ भी हो, उसकी नज़र में तो ताइक्सू हंड्रेड परसेंट जीतेगा। तभी एक बंदा तुरंत ही कहता है ये कॉपर पर्सन काफी पावरफुल है, किसी को तुरंत ही उसे रोकना होगा। जैसे ही कुछ लोग आए होते बैटल को देखते हैं तो यहाँ पे तो चच्चा यमराज लोगों के प्राण हर रहे होते हैं और उसकी बैटल पावर से सभी ताइक्सू वर्ल्ड के लोग कांप रहे होते, क्योंकि ये जहां भी निकल जाते थे लोगों के सीने से प्राण निकल जाते थे। चारों तरफ व्हाइट गॉड आर्मर टूटा पड़ा डला होता है तो इनकी बॉडी के परखच्चे भी उड़े डले होते हैं। कोई भी उनके साथ वास्तव में एक एक्सचेंज की भी फाइट नहीं कर पा रहा होता। युद्ध के मैदान में यह धीमी चीखने की आवाजें लगातार आ रही होती हैं। साथ ही कॉपर पर्सन जो चच्चा यमराज थे वो हल्के से हाथ हिला रहे होते जैसे ये सब अटैक तो उनके नॉर्मल अटैक हो, लेकिन अटैक नॉर्मल लग रहे थे पर थे बड़े खतरनाक। कोई भी झटका खाली नहीं जाता, किसी ना किसी की लेके ही जा रहा होता है जान, और कोई भी उनके आसपास जाने की हिम्मत नहीं कर रहा होता। साथ ही दूसरी तरफ डेथ गॉड के पीछे पहले से ही लोगों का एक ग्रुप चल रहा होता है। साथ ही ये ग्रुप अजीब टेढ़ा मेढ़ा और काफी खतरनाक लग रहा होता है। कुछ की कमर टूटी होती है, कुछ के सिर फटे हुए होते हैं और ऐसा लग रहा होता है कि ये डेथ गॉड को अपना गॉड मानते हैं और उन्हीं के पीछे जा रहे हैं। तभी एक बंदा तुरंत ही कहता है वास्तव में कितनी पावरफुल पावर है लियूयान यांग सॉन्ग।
आप दोनों तुरंत ही एक्शन ले और उसे मार डालें। ये बात सुनने के बाद नंबर नाइन और नंबर टेन दोनों ही आगे बढ़ते हैं और तुरंत ही आगे की तरफ निकल जाते हैं। तभी वो नंबर टू तुरंत ही कहता है अगर जरूरत पड़े तो आप रिस्ट्रिक्टेड वेपन्स का यूज कर सकते हैं, और वो तुरंत ही उन्हें याद दिलाता है। जिसके बाद दोनों ही फिगर इमॉर्टल पावर का यूज करते हुए आगे की तरफ उड़ गई होती है। साथ ही इस टाइम पे उनकी बॉडी से जो ऑरा रिलीज हो रहा होता है वो एकदम खतरनाक होता है। साथ ही इन लोगों के दिल में काइंडनेस वाइंडनेस तो कुछ भी नहीं थी, ये लोग केवल मरना और मारना ही जानते थे। साथ ही जब ये लोग सुनते हैं कि उनके पास अथॉरिटी है निषेध यानी रिस्ट्रिक्टेड मार्शल आर्ट को शो करने की, तो ये तो और ज़्यादा एक्साइटेड हो चुके होते हैं। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि आखिरकार ये रिस्ट्रिक्टेड फॉर्मेशन है क्या। तो bye bye and family, good night. Sorry यार, वीडियो बड़े नहीं बना पा रहा हूँ और ढंग से एक्सप्लेन भी नहीं कर पा रहा हूँ, अभी मन लग ही नहीं रहा है। But I try my best. I hope तुम लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दोगे और वीडियो इतना भी बुरा नहीं होगा, और अगर बुरा है तो यार एडजस्ट करो, अब जो चल रहा है चलने दो, ठीक है। टाटा, सो जाओ।